Hello friend, welcome to my channel. Friend, आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम आस्तीन की लंबाई नाप लेंगे और आस्तीन की चौड़ाई आप अपने साइज़ के अनुसार रख सकते हैं। तो हमारी आस्तीन की लंबाई साढ़े छः इंच है। अब कोने की साइड से हम दो इंच की लंबाई इस तरीके से नापेंगे। इस तरीके से लंबाई नापने के बाद अब हम इसे हल्का सा गोल शेप में लाइन अप कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको हल्का सा गोल शेप में लाइन अप कर लेना है। इसी तरीके से अब हम ऊपर की साइड में गोल शेप में लाइन अप कर लेंगे। तो इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड, हमने आस्तीन की कटिंग कर ली है। हमारा कुछ इस तरीके का आस्तीन का कटिंग हुआ है। तो आस्तीन की कटिंग करने के बाद अब हमें इसकी सिलाई करनी है। तो फ्रेंड, हम डेढ़ इंच चौड़ा एक कपड़ा लेंगे, इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और आस्तीन पे इस तरीके से हम लगाकर इसकी सिलाई चला लेंगे इस पर। तो हम इस पर इस तरीके से फोल्ड करके कपड़े को इस पर लगा के इस तरीके से सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आपको सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते समय कपड़े को टाइटली खींचे, ऊपर की साइड से भी और नीचे की साइड से भी। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में बना सकते हैं। तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। पूरा नहीं फोल्ड करना है, हल्का सा फोल्ड करना है और इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई चला देना है, जो कि ये हमारा रेडीमेड पाइपिंग की तरह आ जाएगा। तो इस तरीके से आप रेडीमेड मार्केट की तरह पाइपिंग बना सकते हैं, वो भी बहुत ही इजी स्टेप में। तो इस तरीके से आप इस पर सिलाई चला लें और कपड़े को एक बराबर में फोल्ड करें। इस तरीके से फ्रेंड आप बहुत ही अच्छा मार्केट जैसा पाइपिंग बना सकते हैं और इस डिज़ाइन को इस तरीके से आप बहुत ही इजीली बना सकते हैं। तो फ्रेंड इस स्टेप को ज़रूर फॉलो करें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस तरीके से हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। तो फ्रेंड ये देखिए हमारा डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब हमें क्या करना है, इसी तरीके से दूसरे साइड में भी हमें पाइपिंग लगा लेना है। तो हम दूसरे साइड में भी बिल्कुल वही स्टेप फॉलो करेंगे। इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके हम इस तरीके से सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड हमने सिलाई चला लिया है। अब इसे इस तरीके से फोल्ड करके इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे, जो कि मार्केट की तरह हमारा रेडीमेड पाइपिंग बन। कपड़े में डिज़ाइन बनाने के लिए तो फ्रेंड, ऐसा छोटे छोटे हमें बबल्स चाहिए जो कि मार्केट में आपको दो या तीन रुपये में मिल जाएँगे। तो ऐसे बबल्स आप ख़रीद लें। तो फ्रेंड, अब इसे कपड़े में इस तरीके से हम डालकर हम इसे लॉक कर लेंगे धागे के मदद से। तो हम धागे को इस तरीके से इसमें लपेट लेंगे। तो आप अच्छे से धागे को इस तरीके से लपेट लें। लपेटने के बाद ऐसे हल्का सा हम इस तरीके से गांठ मार देंगे, जिससे हमारा जो बबल है ये खुले ना। इस तरीके से ढेर सारी हम बबल बना लेंगे। तो फ्रेंड, धागे को कट करके कपड़े को नीचे की साइड से इस तरीके से कट कर लें। तो इस तरीके से हम ढेर सारी डिजाइन बना लेंगे फ्रेंड ऐसी। तो फ्रेंड, ऐसी डिज़ाइन हमने ढेर सारे बना लिए। अब इसे साइड में रखने के बाद अब हम कपड़े को इस तरीके से ज्वाइंट करेंगे। तो जो हमने बबल बनाया है उसे लगाना है इसके ऊपर। तो हम इसके ऊपर किस तरीके से लगाएँगे फ्रेंड, वो हम आपको बताएँगे। बबल को हमें कपड़े के अंदर कुछ इस तरीके से लगाना है। यहाँ पे इस तरीके से लगा लें और इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। तो यहाँ पे बस हम हल्का सा सिलाई चलाएँगे। यहाँ पे इस तरीके से बस हल्का सा सिलाई चलाकर हम दूसरा बबल लगाएँगे। तो यहाँ पे हमने दूसरा बबल लगा लिया है फ्रेंड। अब हल्का सा सिलाई हम दूसरे बबल पे चलाएँगे। अब तीसरा बबल हम लगाएँगे। इसी तरीके से हमें एक के नीचे एक बबल लगाते जाना है और इस पे सिलाई करना है। तो फ्रेंड, हमने इस तरीके से बबल लगाकर सिलाई कर लिया है। हमारा ये लाइन कंप्लीट हुआ। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजीली बना सकते हैं। तो फ्रेंड, ये देखिए हमारा बबल बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप बबल बहुत ही आसान स्टेप से बना सकते हैं। अब पीछे के साइड से जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेंगे हम यहाँ से। तो फ्रेंड, हमने पीछे के साइड से कपड़े को कट कर लिया है। अब आस्तीन के शेप में हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से एक बराबर हम कपड़े को फोल्ड करेंगे, एक बराबर में एकदम बराबर में इस तरीके से फोल्ड कर लें। अब अपने साइज के अनुसार हम आस्तीन की कटिंग करेंगे। तो हम आस्तीन की कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरीके से आपको अपने साइज के अनुसार आस्तीन की कटिंग कर लेनी है। अब हम बगल की साइड से इस तरीके से हम कपड़े को कट कर लेंगे बराबर में इस तरीके से। तो फ्रेंड, हमारा आस्तीन का डिज़ाइन भी कंप्लीट हो चला और कटिंग भी। Thanks for watching my video.